दोस्तो आज जो टोपिक के बारे में डिसकस करने बाला हूँ वो बहुत ही इंपोर्टिंट होने बाला है। का भी कारण हो सकता है। या तो फिर आपको थाइरोड की प्रॉलम है या फिर वाइटमिन D की डिफिशिंसी। एक बार फिर हाज जिरू इसी दूआ के साथ के फीट रहे हैं इंडिया। स्वागे से दोस्तो हमारी इस चैनल पे। वाइटमिन D3 के कमें से छोटे बाच्चे रिकेट रोग के चपट में आ जाता है। उनके पेरों के हाड़ी मूड जाते हैं जैसे आप इस फिक्चर में देख रहे हो। अस्तियों के आप पूरी तरह से बिकास ना होपाना इसका करण है। D3 का कमे से हाड़ी आप पूरी तरह से ग्रो नहीं होपाते। 40 एर्ज के बाद हाड़ी आप में केलसियम का कमी हो जाता है। और हाड़ी आप भंगूर होने लगते हैं। इससे फ्रेक्चर होने का डर बना रहता है। थोड़े से चोट लगने पर भी आपको फ्रेक्चर हो सकता है। जिसका में रिजन काईने काई वाइटामिन D3 है। दोस्तो आप लोगों को आर्थराइटिस की प्रॉब्लेम हो सकता है। आपके बैक्पेंट बना रहता है। क्रमन में दर्द या पूरी बोड़ी में डर्द बना रहता है। आप डिप्रेशन का भी सिकार हो सकते है। आप जल्दी ठक जाएंगे। आप सोचेंगे काम तो हमने कुछ नहीं किया। फिर भी ऐसा ठकन क्यों लग रहा है। यह संके थे कि आपके बोड़ी में वाइटामिन D3 की कमी है। हार्ट रिलेटेड जितने भी प्रब्लम है या फिर डाविड इसका खत्रा इनसे बढ़ जाता है। दोस्तों आप बात करते हैं वाइटामिन D3 की डेले रेकोमिनेशन क्या है। हमें कितना रोजेस इसका लेना चाहिए। जियो से लेके 12 मन्त के बच्ची के लिए 400 IU, IU मतलब इंटरनेशनल इउनिट। वान यार्स से लेके 70 यार्स तक 600 IU, 70 यार्स के उपर के लिए 800 IU D3 आमें रोजेना लेना चाहिए। वाइटामिन D3 के सबसे बड़िया सोट से सानलाइट। हमें सुराज के केनों से ही वाइटामिन D3 मिलता है। जब आपके स्कीन एक्सपोज होते हैं सानलाइट के समने तो बड़ि खुद बखुद वाइटामिन D3 बना लेता है। 30 मिनिट से 45 मिनिट तक आगर आप धुप लेते हो तो आपके बड़ि पूरी दिन की वाइटामिन D3 की इंटेक्ट कर पाएगा। आप सुवे साथ बाजे से ना बजे तक धुप ले सकते हो। बाकि food source में, non vegetarian source में ही vitamin D3 होते है। vegetarian में ये बहुत ही कम मत्रा में होता है, non-veg source के अंदर cod liver oil, salmon fish, tuna fish, s chicken best etc. और vajz source में milk, card, cottage cheese यानि पनीर में vitamin D3 मिलता है। vegetarian source में ये बहुत ही कम मत्रा में मिलता है। तो आपको आट करने परेगा vitamin D3 का supplement। अगर आप नॉनमेश हो, फीस, कॉडलीबार वैल लेते हो तो ठीक है, लेकिन अगर आप pure vegetarian हो या आपके body में vitamin D3 का deficiency है और आप supplement यूज करना चाहते हो, vitamin D3 का ये वाला supplement add करना पड़ेगा, vitamin D3 का supplement, अगर आप online search करेंगे, vitamin D3 का supplement बहुत ही costly आता है, तो मैं इसका solution कर देता ह आप जेनित nutrition का vitamin D3 supplement यूज कर सकते हैं, इसे आपको ज़रूर add करना चाहिए, अगर जेनित nutrition का vitamin D3 आप यूज करना चाहते हो, तो description में उसका link है, आप जाएए और purchase कीजिए, अगर आप इस link से खरिकते हैं, तो आपको एक बढ़िया सा discount मिल जाएगा, तो दोस्तों आज इतना ही फीर मिलेंगे किजिए दूसरे वीडियो में, तब तक लिए stay healthy, stay fit.